वेल्कम आज मैं इस टुटोरियल में आपको बताऊंगा option chain data का क्या importance है वे एक one month की record की हुई option chain data उसके आप कैसी use कर सकते हो कैसे reality में option का premium move करता है कैसे कैसे option का premium खत्म होता है दिर दिरे अगर उसके price में change ना हो और जहां फिर 10 दिन बाद भाही price हो तो option की value कैसे डिके होती है इस data से आप काफी help ले सकते हैं real trading की तरह तो देखिए ये nifty का chart है 27 July से लेकि 27 अगस्तत इसमें काफी moments हुई है जिस moments का report रखा गया है option chain में तो अब कैसे इस tutorial को use कर सकते हो हमने bull call spread लगाई है 8300, 8500 nifty के उपर call option की एक buy की है और excel की है और हमने ये entry लगाई है 28 July को और हम exit होगे 20 अगस्त को तो bull call spread एक अच्छा combination होता है अगर आप उपर की तरफ speculation करते हो और daily का profit and loss कैसे move होता है वो भी हम देखेंगे और दोनों की जो expiry date है वो 27 अगस्त है ये option chain data और भी use हो सकता है Greek calculations में और combinations में जैसे के हम देखते हैं ये bull call spread का combination हमने 194 से हमने 8300 की call buy की और sell की है और nifty उस दिन 8337 पे था और हमने total overall 100 minus pay की है और देखिए इसका break even point जो है 8400 है जो की 83 plus ये जो points है इसको add कर दिया है तो 8400 का break even over तो इसमें maximum loss जो है वो premium जो दिया हुआ है ये है minus 100 और maximum profit plus है 8400 के बाद 85 की sell की हुई है अमने तो इसलिए इसके plus 100 की profit possible है क्योंकि 84 जो है break even point है तो अब देख सकते हैं कैसे ये values change होती है with day और कैसे nifty change हो रहा है जैसे उपर जा रहा है तो तीन दिन वा को 42 point का profit मिलेगा फिर अगर रॉड उपर जा रहा है तो 54 का मिलेगा फिर अगर नीचे आ गया है तो देखिए कैसे minus 6 का profit मिलेगा ये 142 का हम अगर इसको sell करेंगे इसको buy करेंगे तो इतना difference आएगा already हमने 100 point pay की हुए है इसलिए 42 का gain है तो इसी तरह अगर crash हो जग गया था market 780 पे हो गया था तो 3 की थे over over a difference 1 था तो हमने 100 pay किया हुआ था एक ही profit gain हुआ इसमें तो minus 99 का loss हुआ हमें end of expiry अगर यहां हमें exit करते हैं तो 43 का gain होता है अगर एक ही दिन में उपर चला जाता है 85 तो उतना profit नहीं होता ये till expiry तक होते हैं ये calculation plus 100 minus 100 तो एकदम से change होते हैं ये expiry के pass की calculations होती है maximum loss or maximum profit की ये की दिन में अगर 86-87 चला जाए तो उतना जाता profit नहीं होता bull call spread में तो ये दिहान दखने वाली चीज़ है और आपको data provide कर रहा हूं मैं इस tutorial में जो की option chain का data है ये देखे 27 जुलाई को हमने अगस्त की expiry और उसी September की expiry नोट की हुई है ये 28 का है अगस्त का और September का expiry और इसके बाद 29 का है ये जुलाई का अगस्त की expiry और इस September की expiry तो आप देखते रही है 30 का है ये आप इसको stop करके भी देख सकते हो आप calculation daily का profit loss calculate की रही है अगर ने कोई spread लगाई हुई है ग्राफ देखे तो ये 30th September अगस्त का है और ये 3 अगस्त का है चार अगस्त का है ये 5 6 7 10 11 12 इसी तरह 17 का है 17 का है 15 का है 19 का है 19 यहाँ crash हुआ था एक दम से market 77 80 आ गया था 25 अधस्त को तो ये data भी है ये expiry 27 को देखे कैसे options 0 हो गई है सारी options out of monies आप देख सकते हों और पॉर्ट वाइट वाली है जिरो हो गई है और ये september का है 27 को और ये 28 को September का दिया हुआ data है तो इस हिसाब से आप देख लीजे पूरा option chain data आपके पास available है आप इसको pause करके देख सकते हो कैसे variation होता है इसमें तो एक बहुत अच्छा को paper trade करने को मिलेगा calculation करने को मिलेगा तो ये option chain provided data है एक बार मैं द्वारत फिर से repeat कर देता हूं इसी slides को झाल कर दो भीजे उस झाल झाल झाल